अस्सलामुअलैकुम my YouTube family, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको हमेशा सेहतियाब रखे और खुशहाल रखे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ moong dal और nadru की रेसिपी। बहुत मज़ेदार बनती है ये। सबसे पहले हमें moong dal लेनी है। मैंने हाफ़ कटोरी ली है, यहाँ पे ख्याल रखना है आपको मेजरमेंट का। और nadru साफ़ करके रखे थे मैंने। अब moong dal जो है आधी कटोरी मैंने इसमें डाल दी है कुकर में। इसको वॉश किया है दो तीन बार, इस तरह साफ़ हो गए हैं। और अब इसमें पानी डालना है। यहाँ पे आपको बिल्कुल ख्याल रखना है, पानी आपको कम बिल्कुल नहीं डालना है। आपको जितना आप दाल ले रहे हो moong dal, उसी के तीन गुना आपको हिसाब से आपको पानी डालना है। मैंने यहाँ पे ढाई बाउल पानी डाला है और नमक डेढ़ चम्मच और हल्दी एक चम्मच डालना है यहाँ पे। और साथ में मैंने यहाँ पे लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा तेल, ताकि ये बाहर स्पिल ना हो जाए दाल। वैसे इस कुकर में नहीं निकलता, फिर भी आप ये डाल दें थोड़ा सा तेल। और इसको दो विसल्स तक ही कुक करना है। मैं इसको गैस पे रख रही हूँ, हाई फ्लेम पे रखेंगे पहले। बस दो विसल्स तक ही आप इसको पकाएं, ज़्यादा नहीं पकाना है इसको, बिल्कुल भी नहीं, यहाँ पे ध्यान रखना है। तब तक हम nadru जो है हमने साफ़ करके रखे थे, इनको रोस्ट करेंगे इस तरह गैस पे स्टैंड रख के अच्छे से इनको कुक करेंगे। तो आप इंडक्शन पे भी कर सकते हैं या किसी तरह भी, लेकिन इनको कुक करने से टेस्ट बहुत बढ़िया आता है और ये जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। इनको हमें ज़्यादा पकाना नहीं पड़ता है। फिर इस तरह से मैंने इनको हर एक साइड से अच्छे से कुक किया है। तब तक हमारे ये जो है कुकर, इसमें दो विसल्स भी निकल गई है। अब हम गैस बंद करेंगे। अब जो ये nadru है इनको कट करना है। ये देखिए इजीली ये कट हो रहे हैं, बहुत सॉफ्ट हो गए हैं। और इनको हॉरिजेंटली कट करना है इस तरह। इससे क्या होता है, इससे इसमें जो रेशे होते हैं, खासकर जो कश्मीरी nadru है इसमें बहुत ज़्यादा होता है, वो ज़्यादा नहीं निकलते हैं। इसीलिए इस तरह कट करना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद आप इनको और वॉश करें, अंदर से अच्छे से साफ़ करके रखें। और अब हम दाल चेक करेंगे। ये देखिए आप, दाल जो है बिल्कुल पूरी तरह से गली हुई नहीं होनी चाहिए, दाने बिल्कुल दिख रहे हैं इसमें, ऐसा होना चाहिए इसमें। ये देखिए, ये अलग-अलग सेपरेट ही होना चाहिए, पूरी तरह इसको गलाना नहीं। इसीलिए मैंने आपको बोला दो ही विसल्स इसमें देनी है। तो इसके बाद जो है हम तेल गरम करने के लिए रखेंगे मस्टर्ड ऑयल। यहाँ पे मैंने लिया है सरसों का तेल। जब ये गर्म हो जाए, धुआं निकल जाए, तब हम इसमें प्याज डालेंगे। इससे हमें अंदाज़ा होगा कि कितना गर्म हुआ है। इसके बाद मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज मैंने कट करके रखा है और इसमें डाल दिया है। अब ये होल स्पाइसेस, दालचीनी, बड़ी इलायची एक और थोड़ा सा ज़ीरा, बस ये गरम मसाला मैंने इसमें डाल दिया है। इसके साथ ही हम ये nadru भी ऐड करेंगे।
इनको भी थोड़ा सा फ्राई करेंगे इसके साथ ही। बस थोड़ी देर के लिए भून लेना है। साथ में आप हरी मिर्चें भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हम जो है moong dal में लाल मिर्च कम यूज़ करते हैं, इसीलिए आपको हरी मिर्चें ही प्रेफर करना चाहिए। और अब ये दाल जो है इसमें ऐड करना है। इसके साथ ही स्पाइसेस, पाउडर्ड स्पाइसेस, कोरिएंडर यानी धनिया, सौंफ पाउडर, बादियान, हल्दी और थोड़ा सा ड्राइड जिंजर पाउडर, सौंठ और थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च भी डाल दी है। नमक मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किया, मैंने पहले ही डाला था डेढ़ चम्मच, बाद में मैं और थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करूँगी। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है और थोड़ा सा पानी और ऐड करना है, क्योंकि अब इसको और कुक करना है। और यहाँ पे आप इसको धनिया चॉप करके ऐड कर सकते हैं, इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अब मैं नमक और डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ यहाँ पे। तो सब चीज़ों को मिक्स करेंगे अच्छे से और थोड़ा पानी और डालेंगे। इसके बाद इसको कुक होने के लिए रख देंगे दस पंद्रह मिनट। दस पंद्रह मिनट के बाद आप चेक कर सकते हैं पानी कितना हो रह गया है। अब और इसको दस मिनट रखूँगी मैं। तो इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी ग्रेवी बन गई है इसकी, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बिल्कुल वाज़वान खुशबू आ रही है इसमें। तो ये देखिए आप, अब हम चेक करेंगे जो nadru है वो अच्छे से सॉफ्ट हो गए कि नहीं, ये देखना बहुत ज़रूरी होता है इसमें दाल nadru में। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं ये। और ये देखिए ये कंसिस्टेंसी इसकी बिल्कुल परफेक्ट होती है, ना इससे ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए ना इससे ज़्यादा पतला होना चाहिए ये nadru dal की रेसिपी। अब हम इसको सर्व करेंगे गर्मा गर्म स्टीम्ड राइस के साथ। ये देखिए बहुत मज़ेदार है, बहुत टेस्टी बन गया है। इंशाल्लाह आपको भी बहुत पसंद आएगा ये। तो अगर आपको अच्छी लगी आज की रेसिपी तो लाइक एंड शेयर करिए अपनी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ। और मिलते हैं अगली मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।